इस पर हमें इस ढंग से गौर करना होगा। वो गौर से उसे देखता हुआ बोला कि तुम ख़त्म हो चुकी हो, ये असलियत है और हम दोनों ही इससे बखूबी वाकिफ़ हैं। कच्चे धागे में बंधी दो दो नंगी तलवारें तुम्हारे सर पर लटक रही हैं, उनमें से कोई भी टूटकर गिर सकती है। अगर तुम्हारी तकदीर ज़्यादा ही तेज़ निकली और किसी चमत्कार ने तुम्हें बाहर मौजूद आदमी की राइफल की गोलियों से छलनी होने से बचा भी दिया तो भी तुम ज़्यादा देर तक बच नहीं सकोगी। पुलिस तुम्हें पकड़ लेगी और तुम पर हत्या के अपराध में केस चलाया जाएगा। अगर तुम्हारी खूबसूरती और जवानी पर रहम खाते हुए जज ने तुम्हें फांसी की सज़ा नहीं भी सुनाई तो भी उम्र कैद तो यकीनन होगी और तुम जैसी औरत के लिए वो फांसी की सज़ा से भी बदतर साबित होगी। यानी कि दोनों ही सूरतों में तुम्हारा खौफनाक अंजाम निश्चित है। मिसेस जौहरी ने जवाब नहीं दिया। अगर भगवान में तुम्हारा विश्वास है तो तुम अकेले में बैठकर सिर्फ प्रार्थना कर सकती हो और इन हालात में कोई भी तुम्हारी मदद नहीं कर सकेगा। हकीकत ये है, तुम्हारे पास ना तो भागने के लिए कार है और ना ही तुमने मुनासिब कपड़े पहन रखे हैं और ना ही छुपने के लिए कोई तुम्हारे पास जगह है। कुल मिलाकर नतीजा ये निकलता है कि तुम बिल्कुल अकेली और असहाय हो, तुम्हारे बचाव की कोई सूरत नहीं है। अब अगर मैं तुम्हारी मदद करता हूँ तो बचाव की कोई सूरत निकल सकती है। हालात की नज़ाकत को देखते हुए और इस मामले में अभी कोई गारंटी तो मैं नहीं ले सकता, सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि फ़िलहाल वन परसेंट चांस है। अब बात आती है तुम्हारी मदद करने के बदले में मुझे क्या चाहिए। तुम्हारे साथ मेरा ये समझौता तकरीबन वैसा ही होगा जैसा कि निशा सिंह और तुम्हारे पति ने आपस में किया था। मैं तुम्हें यहाँ से निकालने, पुलिस की सरगर्मियाँ ठंडी पड़ने तक छुपाने, तुम्हें दूर किसी शहर या देश से बाहर भेजने की कोशिश करूँगा। याद रखने वाली बात है, ये नहीं कह रहा हूँ कि ऐसा करूँगा या कर सकता हूँ, लेकिन अपनी ओर से पूरी कोशिश ज़रूर करूँगा। तुम्हें ये मंजूर है? मिसेस जौहरी ने धीरे से सर हिलाकर सहमति दे दी। गुड। और इसकी एवज में तुम्हें पैसा चाहिए? हाँ। मिसेस जौहरी ने अर्थपूर्ण ढंग से उसे देखा। कुछ और नहीं? बिल्कुल भी नहीं, मैं शरीफ आदमी हूँ। कितनी रकम चाहिए? राउंड फिगर में पूरे साठ लाख रुपए। वो चौकी। क्या? पूरे साठ लाख रुपए? वो घोर अविश्वासपूर्वक उसे देख रही थी। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? बिल्कुल ठीक है। ये सरासर जाती नहीं है। अगर तुम ऐसा समझती हो तो मैं तुम्हारे रास्ते से हट जाऊंगा, फिर तुम खुद ही इससे निमटती रहना। तुम मेरी मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा उठाना चाहते हो, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। तुम्हारी बातों से तो तुम्हारा इरादा साफ जाहिर है। अगर तुम्हें मंजूर नहीं है तो इनकार कर दो। तुम्हारी मदद की ये कीमत बहुत ज़्यादा है।
तुमने सोचा था मैं दस बीस हज़ार रुपये में मान जाऊंगा। हाँ, तुम्हें ये कीमत ही ज़्यादा नज़र आ रही है, वो रिस्क दिखाई नहीं दे रहा जो मुझे तुम्हारी खातिर लेना पड़ेगा। तुम्हारी मदद करना शुरू करते ही कानूनन मैं भी तुम्हारे जुर्म में बराबर का शरीक हो जाऊंगा। तुम्हें यहाँ से निकालने में मुझे अपनी जान की बाजी लगानी पड़ेगी और फिर पुलिस से तुम्हें बचाए रखना पड़ेगा। कहीं भी ज़रा सी चूक होते ही तुमसे पहले मैं मारा जाऊंगा। उसने गहरी सांस ली। तो तुम्हें वो सारी रकम चाहिए? हाँ। और अगर मैं इन तमाम मुसीबतों से निकलने में कामयाब हो गई तो मेरा गुजारा कैसे चलेगा? जैसे उन लोगों का होता है जिनके पास मोटा पैसा नहीं होता। क्या मतलब? मतलब कि काम करना। कैसा काम? कोई नौकरी कर लेना, तुम्हें तो आसानी से मिल भी जाएगी। लेकिन मैंने तो कभी कोई काम नहीं किया। एक काम है जिसे तुम बड़ी आसानी से कर सकती हो। क्या? किसी दौलतमंद बुढ़े से शादी कर लेना या फिर किसी की रखैल बन जाना। Shut up. Okay ma'am. अगर मैं तुम्हारी बात मान भी लूँ तो भी इस बात की क्या गारंटी है कि रकम हाथ में आने के बाद तुम इस समझौते पर अमल करोगे ही? कोई नहीं। यानी मुझे तुम्हारी बात पर ही भरोसा करना पड़ेगा। हाँ। वाह, जवाब नहीं है तुम्हारे ऑफ़र का। तारीफ़ के लिए शुक्रिया मैम। अब ये भी बता दो कि रकम है कहाँ। वो मुस्कुराई। यही तो एक बात है जो मेरे हक़ में है। यानी कि रकम को पाने से पहले तुम्हें अपने समझौते का कम से कम एक हिस्सा तो पूरा करना ही पड़ेगा। मैं ईमानदार आदमी हूँ, जो कहा है उस पर पूरी तरह अमल करूँगा, तुम्हारी मदद करने की सारी कोशिशें करूँगा। वो सारी रकम सलीमपुर में है। कहाँ? तीन अलग अलग बैंक के लॉकर्स में। विक्रम चकराया। बैंक लॉकर्स में? हम्म। वो तुम्हारे अपने लॉकर्स में है। हाँ। कब से? कई साल से। लेकिन अब पुलिस हर एक शहर में तुम्हारी तलाश कर रही है, इस हालत में तुम उस रकम को निकालोगी कैसे? मिसेस जौहरी की मुस्कुराहट और गहरी हो गई। वो लॉकर्स मेरे असली नाम में ना होकर फर्जी नाम पतों पर लिए गए थे। ओह, तो क्या तुम कई सालों से इसकी तैयारी कर रही थी? नहीं, लेकिन ऐसी ही किसी ज़रूरत के लिए एहतियातन लेकर छोड़ दिए थे। खैर, उनकी चाबियां कहाँ हैं? घर में। तुम्हारे घर में? हाँ। और तुम्हारे घर की तो पुलिस निगरानी कर रही होगी। ये मुझे नहीं पता। मुझे पता है। इसका मतलब है अगर हम किसी तरह यहाँ से निकल गए तो भी वापस सीधे शेर की मांद में जाना होगा। मैं जानती हूँ ये काम आसान नहीं है, इसलिए तो तुम जैसे टैलेंटेड आदमी को मुंह मांगी कीमत पर एंगेज किया है। किसी अनाड़ी के वश में नहीं था ये सब करना। इसे कोई हौसलामंद, तजुर्बेकार और सूझबूझ वाला आदमी ही अंजाम दे सकता है।
इस नई समस्या ने एक और ख़तरनाक पेचीदगी पैदा कर दी थी। ठीक कहती हो। तुम इस काम को कर सकते हो ना? हाँ। कैसे? सोचना पड़ेगा। सोच लो और फिर मुझे बता भी देना। तेज़ी से चमकता सूरज आसमान में ऊंचा चढ़ता जा रहा था। बंगले में गर्मी बढ़ती जा रही थी। खिड़की पर बराबर नज़रें जमाए फर्श पर चहलकदमी करता विक्रम सोच रहा था। सबसे पहला काम था कि इस मकान से बाहर निकलना। कैसे? इसका मुनासिब जवाब उसे सूझ नहीं रहा था। वो जानता था, इसका कोई सही तरीका निकाले बगैर कुछ नहीं किया जा सकता था। कोई तरीका तो निकालना ही पड़ेगा। यहाँ से जाने के लिए एक कार की सख्त ज़रूरत थी और मिसेस जौहरी की कार इस्तेमाल नहीं की जा सकती थी। जाहिर था कि बाहर मौजूद आदमी भी कार में ही आया होगा और वो आस पास ही कहीं खड़ी होगी, लेकिन उस कार का पता लगाकर उसे हथियाना आसान नहीं था, क्योंकि उसके पास राइफल भी थी और उसका निशाना भी बढ़िया था। इसका सीधा सा मतलब था पहले उसी से निमटना होगा। तुम्हारे विचार में वो अभी भी यहीं यहीं होगा? मेरे ख्याल से तो जा चुका होगा, मिसेस जौहरी ने पूछा। वो मेज़ पर बैठी ड्रिंक की चुस्कियाँ ले रही थी। विक्रम ने उस शराबखोर औरत को देखा। रात में भर पेट पीने के बाद भी सुबह होते ही वो खाली पेट ही फिर से शुरू हो गई थी और पानी मिलाकर पानी की तरह ही पिए जा रही थी। वो बाहर ही है और बड़े सब्र के साथ इंतज़ार कर रहा है। वो जानता है हम ज़रूर बाहर निकलेंगे। हमारे निकलते ही वो हमें ठिकाने लगाने की पूरी कोशिश करेगा और ज़्यादा चांसेस इस बात के हैं कि अपनी कोशिश में वो कामयाब हो जाए। ये भी तो हो सकता है उसने समझ लिया हो कि हम चुपचाप पिछले दरवाजे से खिसक कर पैदल ही यहाँ से चले गए हों। नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि वो जानता है कि तुमने जो ये लिबास, मैक्सी या गाउन जो भी है, उसमें तुम पैदल कहीं नहीं जा सकती। और वो ये भी जानता है कि मौजूदा हालात में तुम्हें कार की सख्त ज़रूरत है और अगर वो राइफल लेकर निगरानी ना भी कर रहा होता तो भी इस बात की भी जानकारी उसे थी कि हम तुम्हारी कार लेकर नहीं जा सकते। मिसेस जौहरी फ्रेश ड्रिंक बनाने लगी। विक्रम ने देखा बोतल में मुश्किल से एक पाव विस्की बची थी। करीब आधी बोतल वो डका चुकी थी। इसके बावजूद विस्की का कोई ख़ास प्रभाव उस पर नज़र नहीं आ रहा था। ऐसी पियक्कड़ औरत पहले कभी उसने देखी नहीं थी। मिसेस जौहरी अपने गिलास से घूंट भरने के बाद बोली, मानना पड़ेगा तुम हाई प्राइस एक्सपर्ट हो। अजीब औरत थी, विक्रम ने सोचा। बर्फ़ जैसी सर्द और पत्थर की तरह सख्त। उसके व्यवहार से लगता था मानो मौजूदा हालात उस पर नहीं किसी और पर गुजर रहे थे। वो महज तमाशाई थी और बालकनी की पहली लाइन में बैठी बड़े ही बेमन से ये सब देख रही थी। विक्रम को उस पर खींच सी आ गई।
तुम अपने आप को समझती क्या हो? वही जो मैं हूँ। क्या संजीदगी से बातें नहीं कर सकती? नहीं। विक्रम उसके सामने बैठ गया और उसकी मैक्सी को गिरेबान से पकड़कर उसे अपनी ओर खींचा। एक बात कान खोलकर सुन लो और अच्छी तरह अपने दिमाग में बिठा लो। अगर हम यहाँ से निकलने में कामयाब हो जाते हैं तो करीब दो महीने तक तुम्हें पुलिस की निगाहों से बचा कर रखना पड़ेगा। ये काम आसान नहीं है और मैंने ये खतरा सिर्फ साठ लाख रुपए की खातिर उठाना मंजूर किया है। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि तुम्हें कुछ भी कहने या करने की आज़ादी मिल गई है। अगर तुमने अपनी इन हरकतों पर काबू नहीं पाया तो ज़रूर पुलिस के हाथों पड़ जाओगी और अपने साथ मुझे भी ले डूबोगी, जबकि अपना ये अंजाम मैं होने नहीं देना चाहता। इसलिए जानबूझकर पेचीदगियाँ पैदा करने की कोशिश मत करो। तुम्हें आज के बाद शराब नहीं पियोगी और तब तक नहीं पियोगी जब तक मेरे साथ रहोगी। उसके चेहरे पर दिलचस्पी के हल्के से भाव उत्पन्न हुए, मानो विक्रम के खामोश होने का ही इंतजार कर रही थी। हो गई तुम्हारी बात ख़त्म? हाँ, तो फिर मेरी मैक्सी छोड़ दो। विक्रम ने उसे छोड़कर पीछे कुर्सी में धकेल दिया। तुम्हें मेरी बात याद रहेगी ना? मिसेस जौहरी ने जवाब न देकर पूछा, यहाँ से निकलने के बारे में तुम्हारा कुछ करने का इरादा है भी या नहीं? उसी के बारे में सोच रहा हूँ। सोचते ही रहोगे या कुछ करोगे भी? करूँगा, लेकिन सोचे बगैर तो नहीं करूँगा। और अभी तक तुमने कुछ सोचा नहीं। अंधेरा होने से पहले हम यहाँ से नहीं जा सकते, इसलिए चुपचाप आराम से बैठे इंतज़ार करती रहो। ये तो मैं भी जानती हूँ, इसमें सोच कर तुमने कौन सा बड़ा तीर मार लिया। फिर बकवास शुरू कर दी। सॉरी। बाहर मौजूद आदमी कौन है? पता नहीं, अपना विजिटिंग कार्ड तो उसने मेरे पास भेजा नहीं। बको मत, कौन है वो? तुम ये क्यों जानना चाहते हो? तुम्हें उसको ख़त्म करने के लिए मेहनताना दिया जा रहा है, उसे जानने के लिए नहीं। तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? जो चाहे समझ लो। वो लापरवाही से बोली। जौहरी की हत्या किसने की थी? तुम दोनों ने? उसने जवाब नहीं दिया। वो यूं अपने गिलास को देखने लगी मानो विक्रम वहाँ था ही नहीं, वो अकेली बैठी वहाँ पर पी रही थी। फिलहाल उसके साथ सर खपाना बेकार था, विक्रम ने सोचा। यहाँ से निकलने के बाद ही वो उसे उसकी औकात बताएगा। उस जैसी औरत के साथ चोरों की तरह दो महीने का अरसा गुजारना अपने आप में एक यादगार तजुर्बा साबित होना था। दो महीने। अचानक वो चौंका। नहीं, इतना अरसा वो इसे अपने साथ चिपकाए तो नहीं रखेगा। उसके पास सिर्फ दस दिन का समय था, जिसमें से एक दिन पहले ही गुजर चुका था। उसे दो चार रोज़ में ही उस रकम को हासिल करके रकम सहित इस औरत को पुलिस के हवाले करके ये किस्सा निपटाना था। लेकिन ये सब बात की बातें थीं। पहला काम था बाहर मौजूद राइफल वाले से छुटकारा पाना, और वो इसी विषय में सोचने लगा।
पिछली खिड़की से पीठ सटाए खड़ा विक्रम सामने वाली खिड़की से बाहर देख रहा था। दोनों खिड़कियों के टूटे कांच की सीध में उसकी निगाहें बाहर लगी थी। राइफल वाला वही कहीं होना चाहिए था। अपनी उस स्थिति में वो हर एक चीज़ पर नज़र रख सकता था, इसलिए पोजीशन बदलने की ज़ाहिरा तौर पर कोई वजह हमलावर के सामने नहीं थी। हालांकि वो ना तो विक्रम को नज़र आ रहा था और ना ही उसकी वहाँ मौजूदगी का अन्य कोई आभास मिल रहा था। फिर भी उसे यकीन था कि हमलावर वहीं कहीं छुपा होगा, क्योंकि उन पेड़ों में रहकर बंगले को वॉच करने के साथ साथ सड़क को भी आसानी से कवर किया जा सकता था। इसी प्रयास में विक्रम को एक ऊंचा पेड़ दिखाई दिया, जिसका ऊपरी भाग प्रत्यक्षतः बिजली गिरने के कारण सूखकर ठंडा ठूंठ की तरह हो गया था। पोजीशन लेने के लिए वही सर्वाधिक उपयुक्त स्थान था। विक्रम ने वहीं जाकर चेक करने का फैसला किया। क्या देख रहे हो? तुम्हारे बॉयफ्रेंड को नज़र आ रहा है? नहीं। फिर वहाँ क्यों खड़े हो? कुछ करो। कर भी रहा हूँ। क्या? तुम्हारे लिए टैक्सी बुलाने की तैयारी। मिसेस जौहरी ने उसे घूर कर देखा। विक्रम ने अपनी सफ़ेद कमीज़ उतार कर कुर्सी पर डाल दी। उसे डर था कि पेड़ों के घने साए में सफ़ेद कमीज़ दूर से ही देखी जा सकती थी। बेडरूम में मलकानी की एक ग्रे टी शर्ट उसे मिल गई। टी शर्ट पहनकर उसने रिवॉल्वर पुनः बेल्ट में खोस ली। मिसेस जौहरी उसे गौर से देख रही थी। क्या इरादा है? विक्रम ने जवाब नहीं दिया। वो मेज़ के पास पहुंचा। विस्की की बोतल उठाकर ढक्कन खोला और उसमें बची सारी विस्की फर्श पर उलट दी। अरे ये क्या किया? वही जो तुमने देखा। अब तक जितनी विस्की तुम्हारे पेट में पहुंच चुकी है वो काफ़ी है। मैं तुम्हें नशे में नज़र आ रही हूँ? नहीं, फिर भी मैं नहीं चाहता कि तुम और पियो। ज़्यादा पीने पर तुम्हारी जो हालत होती है ना, वो मैं रात में देख चुका हूँ। दोबारा तुम्हें कंधे पर लाने की जहमत मैं नहीं उठाना चाहता। कहकर विक्रम तनिक रुका और फिर बोला, जानती हो बाहर मौजूद तुम्हारा दोस्त यहाँ आकर तुम्हें शूट क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि वो जानता है कि तुम भी यहीं हो। वो ये भी जानता है कि मेरे पास रिवॉल्वर है। विक्रम ने बेल्ट में खुशी रिवॉल्वर थपथपाई। ये उसी की है। तुम बाहर जाना चाहते हो? हाँ, मैं पीछे से उसके सर पर पहुंचकर उसे दबोचने की कोशिश करूंगा और मुझे उम्मीद है उसे दिखाई दिए बगैर मैं उस तक पहुंच सकता हूं। और अगर उसने पहले ही तुम्हें देख लिया तो? तो तुम्हारी खातिर शहीद हो जाऊंगा। मेरी नहीं, साठ लाख रुपए की खातिर। वैसे जहाँ तक मैं समझता हूँ ऐसा होगा नहीं, विक्रम ने उसे गोली देते हुए कहा। यानी वो तुम्हें शूट नहीं करेगा? नहीं। क्यों? इसलिए कि वो तुम्हारी जान लेना चाहता है, मुझसे तो कोई दुश्मनी नहीं उसकी। लेकिन वो तुम्हें भी तो अपने लिए खतरा समझता होगा। सिर्फ तभी तक जब तक कि मैं तुम्हारे पास मौजूद हूँ। हो, इसलिए मुझे देखकर भी अनदेखा करके वो जाने दे सकता है। और जब मैं पेड़ों में पहुंचकर उसे दिखाई देना बंद हो जाऊंगा तो वो मैदान साफ समझकर तुम्हारी जान लेने के लिए यहाँ आ सकता है। समझ रही हो ना? मिसेस जौहरी ने सहमति सूचक सर हिला दिया। अब ध्यान से मेरी बात सुनो, विक्रम बोला। प्रवेश द्वार लॉक्ड है। मेरे जाने के बाद पिछला दरवाज़ा भी लॉक कर लेना और स्टोर में जाकर बैठ जाना, क्योंकि वहाँ कोई खिड़की नहीं है। अगर तुम पोर्च पर उसके आने की आहट सुनो या वो कोई खिड़की तोड़ने की कोशिश करे तो चीखना शुरू कर देना और चीखती रहना। स्टोर का दरवाज़ा बंद करके अंदर मौजूद सारा सामान उसके पीछे हटा देना और अगर तुम्हें धुएं की गंध महसूस हो तो गला फाड़ कर चिल्लाने लगना। धुआं? वो यहाँ आग लगाएगा? लगा सकता है, क्योंकि वो तुम्हें ख़त्म करना चाहता है और इससे कोई फ़र्क उसे नहीं पड़ेगा कि तुम्हें शूट करके मारे या जिंदा जला दे। ठीक है, सावधान करने के लिए शुक्रिया। विक्रम को देखकर ताज्जुब हुआ कि ये सब सुनकर भी वो बिल्कुल भी नहीं डरी। मैं जा रहा हूँ, गुड लक, thank you. और वो पिछला दरवाज़ा खोलकर बहुत ही ध्यान से बाहर निकल गया। आशा के अनुरूप कुछ नहीं हुआ। मिसेस जौहरी ने दरवाज़ा पुनः बंद कर दिया। विक्रम नीचे झुका और स्वयं को आड़ में रखने की कोशिश करता हुआ झील के किनारे उगी झाड़ियों की ओर दौड़ गया। हमलावर ने देखते ही उसे शूट कर डालना था। मन ही मन डरा विक्रम को अपनी टांगों को कांपता हुआ महसूस कर रहा था। वातावरण में व्याप्त गहरी खामोशी मौत का सन्नाटा सा प्रतीत हो रही थी, लेकिन उसकी आशंका निर्मूल सिद्ध हुई। सकुशल झाड़ियों में पहुंचकर उसने स्वयं को नीचे गिरा दिया और कई पल उसी तरह पड़ा हाफता रहा। उठने की कोशिश में झाड़ी की पत्ती का सिरा उसकी नाक में घुस गया। वो बड़ी मुश्किल से अपनी छींक पर काबू पा सका। उसने झील के किनारे दोनों ओर उगे पेड़ों में दूर तक निगाहें दौड़ाईं। कहीं भी किसी प्रकार की हरकत का कोई आभास नहीं मिला। उसने पलट कर पीछे झील पर निगाह डाली और ये देखकर थोड़ी राहत महसूस की कि उस तरफ हमलावर के होने की संभावना नहीं थी। तेज़ धूप में झील का साफ पानी शीशे की तरह चमकता नजर आ रहा था। जगह जगह पानी की सतह पर उभरती और पुनः नीचे जाती मछलियाँ भी दिखाई दे रही थीं। झाड़ियों की आड़ में किनारे के साथ साथ हाथों और घुटनों के बल उसने दाईं ओर रेंगना शुरू कर दिया। एक छोटे से घाट के बगल से गुजरकर जहाँ दो छोटी छोटी किश्तियाँ बंधी हुई थीं, वो उससे शेड के पीछे पहुँच गया जहाँ उसने मिसेस जौहरी की कार खड़ी की थी।
रास्ते में एक पेड़ गिरा पड़ा था। उसके ऊपर से गुजरते ही एक सूखी डाली पैर के नीचे दबकर टूट गई और सन्नाटे में चटाक की आवाज़ ज़ोर से गूंजी। विक्रम फ़ौरन ज़मीन पर लेटा हुआ, लेट गया। तीन चार मिनट इंतज़ार करने के बाद भी जब कुछ नहीं हुआ तो वो पुनः आगे रेंगने लगा। उसके हाथ और घुटने मिट्टी से संग गए थे। चेहरे से पसीना बह रहा था। पसीने के कारण टी शर्ट जिस्म के साथ चिपक गई थी। तभी सामने सूखी पत्तियों में तेज सरसराहट सुनाई दी। वो तुरंत रुक गया। अगले ही पल उसके समूचे जिस्म को मानो लकवा सा मार गया और खून जमसा गया प्रतीत हुआ। मात्र कुछ एक इंचों के फासलों पर एक काला सांप तेजी से जाता दिखाई दिया। सांप पत्तियों से घुसकर ना जाने कहाँ गायब हो गया। विक्रम कई सेकंड तक उधर ही देखता रहा। फिर आस्तीन से चेहरे का पसीना पहुंचकर पुनः आगे बढ़ा। अब वो और भी ज़्यादा सतर्क था। उसने एक बार पलट कर देखा। बंगला और शेड पेड़ की ओट में छुप गए थे। अब सिर्फ घाट ही दिखाई दे रहा था। वो बंगले से करीब सवा सौ गज दूर आ चुका था और अभी करीब उतना ही फासला और तय करना था। अगर हमलावर के बारे में उसका अनुमान सही था तो उसने उन्हीं पेड़ों के पेड़ों के बीचों में ही कहीं होना था। विक्रम ने जरा भी आहट न होने देने की कोशिश करते हुए आगे बढ़ना जारी रखा। उन पेड़ों के पीछे पहुंचकर जिसमें हमलावर के होने की अपेक्षा थी, वो धीरे से सीधा खड़ा हुआ और हाथ और पैंट के पाँवचे झाड़कर पेड़ों में घुस गया। खुद को झील से दूर रखकर वो लंबा चक्कर काटता हुआ दबे पांव आगे बढ़ा। वहाँ घनी झाड़ियाँ थीं, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ता गया वो हल्की होती चली गई। विक्रम ने एक स्थान पर रुककर आहट लेने की कोशिश की। अगर हमलावर ने उसे बंगले से निकलते देख लिया था तो अब वो बंगले के पास पहुंचने वाला होगा, विक्रम ने सोचा। इसका मतलब किसी भी क्षण मिसेस जौहरी की चीख सुनाई दे सकती थी। उसे तेज़ी से वहां पहुंचने के लिए तैयार रहना चाहिए। लेकिन कई मिनट इंतज़ार करने के बाद भी दूर चिड़ियों की चहचहाट के अलावा अन्य कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी। विक्रम अपेक्षा कर निश्चिंत हो गया और संभवतः हमलावर ने उसे निकलते नहीं देखा था। वो सावधानी पूर्वक आगे बढ़ा। जल्दी ही बाईं ओर कोई 200 गज दूर पेड़ों के बीच से जब जब उसे मैदान नजर आने लगा। चंद मिनट पश्चात वो बाएं ओर मुड़ा और उस ऊंचे पेड़ की तलाश में निगाहें दौड़ाने लगा जिसका ऊपरी हिस्सा सूखा हुआ था। लगभग सौ गज आगे जाने के बाद वो पेड़ उसे दिखाई दे गया। विक्रम ने बंगले को देखने की कोशिश में झील की दिशा में गर्दन घुमाई। पेड़ों के बीच में उसे सिर्फ छत का ही एक भाग दिखाई दे सका। अलबत्ता इस प्रयास में उसे अपनी सही पोजीशन का पता चल गया कि वो कहाँ था और हमलावर के सर पर पहुंचने के लिए उसे क्या करना ठीक रहेगा।
वो नब्बे डिग्री का कोण बनाता हुआ घूमा और स्वयं को यथासंभव आड़ में रखता हुआ बहुत ही धीरे धीरे बगैर आवाज़ के सीधे सामने की ओर बढ़ गया। करीब पच्चीस गज जाने के बाद वो रुका और एक पेड़ की आड़ में नीचे बैठ गया। अगर उसका अनुमान और दिशा ज्ञान बिल्कुल सही थे तो हमलावर आस पास ही कहीं राइफल लिए पड़ा बंगले को वॉच करता होना चाहिए। दम साधे बैठे विक्रम ने सावधानीपूर्वक बारीकी से निरीक्षण करना आरंभ कर दिया। लेकिन देर तक खोजपूर्ण निगाहें दौड़ाने के बावजूद कहीं किसी हरकत का आभास नहीं मिला। ना ही कोई आहट सुनाई दी और ना ही कोई ऐसा रंग नज़र आया जिसे कपड़ों का, जिसे कपड़े समझा जा सके। सामने करीब दस गज के फासले पर थोड़ी सी झाड़ियाँ थीं। विक्रम बिना आवाज़ के रेंग कर वहाँ पहुँचा और उनकी बगल में पेट के बल लेटकर लगभग पाँच मिनट तक इधर उधर देखता रहा। हमलावर का कोई निशान उसे नज़र नहीं आ सका। विक्रम इंच इंच करके पुनः आगे बढ़ा। जल्दी उसे मैदान का सिरा दिखाई देने लगा। वो समझ गया कि अग और आगे जाना घातक सिद्ध हो सकता था। अगर जरा भी चूक हो गई और गलती से वो उसके सामने पड़ गया तो उसने बेहिचक उसे शूट कर डालना था। विक्रम ने रुक कर बेल्ट में खुसे रिवॉल्वर पर हाथ फिराया, फिर पहले सामने और फिर दाएं बाएं बारीकी से निगाहें दौड़ाईं। दोबारा जब ऐसा ही किया तो वो दिखाई दे गया। पहले उसकी निगाह एक जूते पर पड़ी, फिर एक टांग दिखाई दी, फिर दूसरी टांग भी नज़र आई, लेकिन इससे ज़्यादा कुछ नज़र नहीं आ सका। करीब बीस गज दूर एक पेड़ की ज़मीन तक लटकती शाखाओं की आड़ में वो पेड़ के बल पड़ा था। विक्रम ने आसपास का मुआयना किया। वहाँ झाड़ियाँ अपेक्षाकृत पुनः घनी हो गई थीं। उसके ने उसने अनुमान लगाया कि थोड़ा दाईं ओर खिसकने पर वो उसे साफ देख सकता था। विक्रम बेचैनी भी अनुभव करने लगा। अगले कुछ ही मिनटों में उनमें से किसी एक को जान गंवानी पड़ सकती थी। ज़्यादा चांसेस तो इसी बात के थे कि उसे ही जान गंवानी पड़ेगी, क्योंकि वो इस तरह कोल्ड ब्लड में किसी की जान हरगिज़ नहीं ले सकता था। वो ज़्यादा से ज़्यादा रिवॉल्वर के दम पर उसे ब्लफ कर सकता था, जबकि हमलावर ने ब्लफ करने के बजाय सीधा उसे शूट ही कर डालना था, क्योंकि वो हताशा के भयानक दौर से गुजर रहा था और उसे शूट करने में उसका कोई नुकसान भी नहीं होना था। विक्रम हिचकिचाहट में पड़ गया, मगर ज़्यादा देर दुविधा में फंसा नहीं रह सका। उसकी आंखों के सामने अस्पताल में बिस्तर पर पड़ी सूजी का पीला चेहरा, बुझी आंखें और कमज़ोर शरीर घूम गया। वो मौत के मुंह में थी और उसकी तमाम उम्मीदें विक्रम पर ही टिकी हुई थीं और उसकी उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए विक्रम को किसी भी कीमत पर वो रकम अपने अधिकार में लेनी थी जो सलीमपुर में तीन अलग अलग बैंकों के लॉकर्स में बंद पड़ी थी।
विक्रम भूत की तरह बिना आवाज़ किए उसकी ओर रेंगने लगा। उसकी निगाहें हमलावर की टांगों पर जमी थी। वो निश्चल पड़ा था। विक्रम को अब उसका पूरा शरीर दिखाई दे रहा था। वो पेड़ों के बीच से बंगले की ओर देख रहा था। उसकी राइफल ठीक उसके सामने एक छोटे से लट्ठे पर टिकी हुई थी। राइफल पर नज़र पड़ते ही विक्रम समझ गया कि उसका निशाना क्यों इतना बढ़िया था। वो टेलीस्कोपिक राइफल थी। विक्रम पूर्णतः सतर्क था और जरा भी आहट न होने देने का भरसक प्रयास कर रहा था। लगभग दस फुट पीछे पहुंचकर वो रुका और सीधा खड़ा होकर बेल्ट से रिवॉल्वर निकालकर उसके सर पर तान दी। नीचे क्यों पड़े हो दोस्त? तुम्हारा कदरदान तो यहाँ पूछ पहुंचा। उठो, लेकिन राइफल को हाथ मत लगाना। हमलावर ने फ़ौरन गर्दन घुमाई और उसका हाथ राइफल की ओर लपका। खबरदार, ऐसी गलती मत कर बैठना। हमलावर की आंखों में विवशता मिश्रित क्रोधपूर्ण भाव थे। वो फ़ौरन स्थिति को भाप गया और धीरे से हाथ वापस खींच लिया। वो समझ चुका था कि दूसरी ओर मुंह किए पड़ा होने के कारण वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। चुपचाप मैगजीन निकाल कर पीछे फेंक दो, विक्रम ने आदेश दिया। कोई शरारत मत करना, वरना। तभी विक्रम को अपनी भूल का एहसास हुआ। उसका समस्त ध्यान हमलावर पर केंद्रित था, इसलिए अपने पीछे हुई आहट को वक्त रहते सुन नहीं पाया और जब समझा तब तक बहुत देर हो चुकी थी। फिर भी वो तेज़ी से घूमा और इस कोशिश में सर को निशाना बनाकर किया गया डंडे का वार चूका और उसकी दाईं बाहाँ पर पड़ा। उसकी बाहाँ उंगलियों तक सुन सी हो गई। रिवॉल्वर फिसल कर नीचे जा गिरा। वार करने वाली एक लड़की थी। उसे दूसरा वार करने का मौका दिए बगैर विक्रम ने उसकी कलाई थामी, उसके पेट के नीचे हाथ अड़ाया और उसे उठाकर बोरे की तरह हमलावर पर फेंक दिया। ये सब इतनी तेज़ी से हुआ कि हमलावर को संभलने का मौका तक नहीं मिल पाया। वो राइफल उठाने की कोशिश करता हुआ घुटनों के बल उठ रहा था। इससे पहले कि वो उठ पाता, लड़की उसके ऊपर जा गिरी और उसके हाथ से राइफल छुट गई और वो दोनों एक दूसरे से उलझ कर रह गए। राइफल उनके नीचे दब गई। विक्रम ने नीचे गिरी रिवॉल्वर उठा ली। उसने पहचाना, लड़की वही थी जो कार लेकर बंगले पर पहुंची थी। उसका चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था और आंखों से चिंगारियां सी छूट रही थी। हमलावर से अलग होकर वो उठकर बैठ गई। उसके बालों में पत्तियां उलझ गई थीं और घुटने में आई चोट से खून बह रहा था। उसकी गर्दन की नसें तंग गई थीं और सांसें उखड़ गई थीं। You brute, I will kill you. बको मत, चीखने वाली औरतों को मैं कतई पसंद नहीं करता। आदमी भी उठकर बैठ चुका था। विक्रम रिवॉल्वर ताने उसके पास पहुंचा। उन्हें एक तरफ धकेल कर उसने पैर की ठोकर से राइफल अलग फेंक दी।
वे दोनों बस जलती निगाहों से उसे घूरते रहे। विक्रम ने पीछे हटकर राइफल उठा ली। राइफल बेल्ट में खोसकर रिवॉल्वर बेल्ट में खोसकर राइफल की मैगजीन निकाल कर दूर झाड़ियों में फेंक दी। फिर राइफल को नाल से डंडे की तरह पकड़कर ज़ोर से पेड़ पर दे मारा। उसके दो टुकड़े हो गए। उन्हें भी उसने दूर फेंक दिया। वो दोनों बुत बने बैठे रहे। विक्रम समझ गया, इनके पास कोई और हथियार नहीं था। कार कहाँ है? जवाब में दोनों खामोश रहे। आदमी के चेहरे पर गुस्से, विवशता और हार के मिले जुले भाव थे। वो गौर से विक्रम को देख रहा था। उसकी आंखें कुछ इस ढंग से सुकड़ गई थी, मानो बड़ी भारी उलझन में पड़ा हुआ था। कोई ऐसी बात थी जो शुरू से ही उसे परेशान कर रही थी और जिसे समझ पाने में वो नाकामयाब हो रहा था। तुम कौन हो? क्या चाहते हो? तुम्हारी कार। किस लिए? उसे उठाकर तुम दोनों के ऊपर पटकूंगा। तुम नहीं जानते कार किस लिए चाहिए होती है? आदमी कुछ नहीं बोला। विक्रम को उन दोनों में कुछ अजीब सा नजर आया। ध्यान से देखने पर वो समझ गया कि वो क्या था। आदमी तगड़ा व तंदुरुस्त और गोरा चिट्टा था। उसकी उम्र तीस साल से ज़्यादा नहीं थी। लड़की की तरह वो भी सुंदर था। उनके चेहरे में एक ऐसी पारिवारिक समानता थी जिसके आधार पर सिर्फ एक ही निष्कर्ष निकाला जा सकता था, वो दोनों भाई बहन थे। तुम दोनों भाई बहन हो? तुम्हें इससे क्या मतलब है? <laughs> टीम बढ़िया है तुम्हारी। सुनो, तुम जो भी कोई हो उसको यहाँ से ज़िंदा नहीं ले जा सकोगे। किसे? उस औरत को। क्यों? मैं उसे मार डालूंगा और साथ में तुम्हें भी। विक्रम ने रिवॉल्वर से इशारा किया, खड़े हो जाओ। और वो एक पल के लिए हिचकिचाया, फिर खड़ा हो गया। लड़की उसी तरह बैठी रही। विक्रम ने उसकी बाहाँ पकड़ी और खींच कर उसे खड़ा कर दिया। लड़की ने अपने पैर पैने नाखूनों से उसका चेहरा नोचना चाहा तो विक्रम ने उसका हाथ झटक कर उसे धकेल दिया। वो अपने भाई से जा टकराई और भाई ने उसे पकड़कर गिरने से बचा लिया। देख नहीं रहे, इसे चोट लगी है। अगर ये चल नहीं सकती तो तुम इसे उठा कर ले चलो, विक्रम ने आदेश दिया। युवक ने यूं रिवॉल्वर को घूरा मानो किसी भी कीमत पर वो उसे पाना चाहता था। तुम्हारी ये चाहत कभी पूरी नहीं हो सकेगी दोस्त, विक्रम उसकी नीयत को भाप कर बोला। इसे उठाओ और चलो। कहाँ? सड़क पर। क्यों? क्योंकि मुझे तुम्हारी कार चाहिए। लड़की ने हिकारत भरी निगाहों से युवक को देखा। तुम इस बदमाश से डरते हो? तुम क्या कराना चाहती हो मुझसे? देखने ही नहीं, इसके हाथ में रिवॉल्वर है। इसका मतलब है तुम उस औरत को जिंदा चली जाने दोगे? वो अभी कहीं गई नहीं है, यहीं है। बकवास बंद करो, विक्रम ने कहा। तुम्हें काफ़ी वक्त मिलेगा, इस बहस को बाद में कर लेना।
तुम मिसेज जौहरी के साथ क्या करोगे मिस्टर? लड़की ने पूछा। किस लिए पूछ रही हो? जानना चाहती हूँ। वेल, खूबसूरत औरत है, मैं तो उसे गोद लेना चाहता हूँ। तुम्हें कोई ऐतराज़ है? लड़की ने मुंह बनाया। तुम इसे मजाक समझ रहे हो? नहीं, तुम शायद नहीं जानते, इस तरह खुद को बड़ी भारी मुसीबत में फंसा रहे हो। कैसे? पुलिस मर्डर के अपराध में उसे ढूंढ रही है। अच्छा, उसने अपने पति की हत्या की थी। उसने अपने पति की हत्या की है या उसके सारे खानदान को मार डाला, इससे मुझे कोई मतलब नहीं। मैं अपना काम कर रहा हूँ, तुम अपना लेक्चर बंद करना देना बंद करो और चुपचाप चलना शुरू करो। वो दोनों सड़क की ओर चल दिए। छः सात फुट पीछे रहकर विक्रम ने भी उनका अनुसरण किया। वे मैदान के उस तरफ के सिरे के पास से गुजरती सड़क पर पहुंच गए। विक्रम को वहां पर कोई कार नज़र नहीं आई और ना ही कच्ची सड़क पर कहीं टायरों के निशान दिखाई दिए। इसका मतलब था कार वहां तक नहीं आई थी। उसे पहले ही उन्होंने सड़क से अलग कहीं छोड़ दिया था। इसी तरह चलते रहो, लेकिन रहना सड़क पर ही। और वो दोनों चुपचाप चलते रहे। विक्रम भी उनके पीछे लगा रहा। तो मुझे बता सकते थे कि कार कहाँ है, लेकिन वो आसान तरीका होना था, इसलिए अब हम इसी तरह चलते रहेंगे। मुझे कोई जल्दी नहीं है। पक्की सड़क यहाँ से आठ मील दूर है, वहाँ तक जाकर हम वापस लौट आएंगे। उन दोनों में से किसी ने ना कोई उत्तर दिया और ना ही मुड़कर देखा। बस खामोशी से साथ साथ चलते रहे। अगर कार से आगे निकल जाओ तो भी बताना मत, सारा दिन पड़ा है, इसी तरह सैर करते रहेंगे, अच्छी खासी कसरत हो जाएगी। विक्रम को सड़क पर टायरों के निशान की तलाश थी। अगर उन्होंने कार को कहीं छुपाया हुआ भी था तो भी पता चल जाना था। जल्दी ही उसे टायरों के निशान नजर आ गए। फिर सड़क से थोड़ी दूर पर पेड़ों में खड़ी कार भी दिखाई दे गई। कार वही पुरानी एम्बेसडर थी जिसमें उसने लड़की को देखा था। कार की चाबियां तुम दोनों में से किसके पास है? वो दोनों रुक गए और पलट कर सर्द निगाहों से उसे घूरा। लड़की के स्कर्ट की जेब खाली थी और उसके पास बैग भी नहीं था। साफ जाहिर था कि चाबियां उसके पास नहीं थी। विक्रम युवक से मुखातिब हुआ, कौन सी टांग में गोली खाना पसंद करोगे पहलवान? उसने अपनी जेब से चाबियां निकाल ली। मुझे नहीं चाहिए, तुम ड्राइव करोगे और ये लड़की हम दोनों के बीच में बैठेगी। तीनों कार में सवार हो गए। युवक ड्राइविंग सीट पर, लड़की उसकी बगल में और विक्रम खिड़की के पास। वो कार बैक करके सड़क पर ले आया।
बंगले पर चलो, विक्रम ने कहा, और सुनो, रफ्तार तेज़ करके किसी पेड़ से टकराने जैसी किसी हरकत के बारे में सोचना भी मत। मैं तो उस हालत में भी बच सकता हूँ, लेकिन तुम दोनों नहीं बचोगे। युवक होठ चबाकर रह गया। विक्रम ने रिवॉल्वर बाएं हाथ में लेकर अपनी कोहनी इस ढंग से खिड़की में टिका दी कि रिवॉल्वर का रुख उन दोनों की ओर रहे। लड़की उसे छीनने की कोशिश भी ना कर सके। युवक चुपचाप कार चला रहा था। लड़की ने विक्रम की ओर गर्दन घुमाई। तुम निहायत घटिया और कमीने किस्म के बदमाश हो। विक्रम ने उसकी जांघ थपथपाई। है, तुम्हें रतन मोहन मिल गया था बेबे, जिसे तुम ढूंढ रही थी? लड़की खा जाने वाली निगाहों से घूर कर रह गई। कार बंगले के सामने जा रुकी। विक्रम ने एक संकेत पर चाबियाँ इग्निशन लॉक में ही छोड़कर पहले युवक उतरा, फिर वो स्वयं और फिर बीच में से जो लड़की बैठी थी वो उतर कर आई। अंदर चलो। और दोनों दरवाजे से की ओर बढ़ गए। पोर्च में पहुंचते ही विक्रम को शैलजा जौहरी द्वारा ताला खोले जाने की आवाज़ सुनाई दी। साफ था, वो खिड़की से उन्हें आते देखती रही थी। दरवाज़ा खुला और लड़की और उसका भाई आगे पीछे भीतर दाखिल हो गए। विक्रम ठीक उनके पीछे था, लेकिन अगले ही पल जो हुआ वो सर्वथा अनअपेक्षित था और अगर विक्रम सतर्क नहीं होता तो उन दोनों को कामयाब हो भी जाना था। युवक किसी जंगली जानवर की भांति गुर्राता हुआ अंदर झपटा और लड़की ने फौरन भड़ाक से दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की। विक्रम ने ऐन वक्त पर अपना बूट अड़ाकर उसे बंद होने से रोका और पल्ले पर दबाव डालते हुए उसे ज़ोर से पीछे धकेला। लड़की लड़खड़ाती हुई पीछे हटी और संभलने की कोशिश करने के बावजूद कमरे में नीचे जा गिरी। विक्रम भी उसके ऊपर गिरने से बाल बाल बचा। युवक ने फर्श पर जौहरी को अपने नीचे दबा रखा था और उसके गले को अपने दोनों हाथों से दबोचने की कोशिश कर रहा था। उसके गले से अभी भी गुरहिट निकल ही रही थी। उस पर पागलपन सवार हो गया लगता था। उसके, इसके विपरीत उसके नीचे दबी शैलजा खामोश थी और खुद को बचाने के लिए पूरी ताकत से लड़ाई कर रही थी। विक्रम ने रिवॉल्वर में खोस कर युवक को कॉलर से पकड़कर ऊपर खींचा। युवक ने शैलजा को छोड़ने की बजाय उसे भी अपने साथ ऊपर उठाने की कोशिश की। विक्रम ने उसकी पीठ पर घुटने से चोट की। युवक ने तनिक गर्दन घुमाई और शैलजा को छोड़कर यूं विक्रम को देखा मानो उसे पहली बार देख रहा था। विक्रम ने इस दफ़ा पूरी ताकत से एक घूसा उसके जबड़े पर जमा दिया। युवक तौरा कर लहराने लगा तो विक्रम ने उसे पीछे धकेल दिया। वो पीठ के बल नीचे गिरा और अपनी बहन के बगल में फैल गया। खुद विक्रम की उंगलियां भी दर्द करने लगी थी और वहाँ में जहाँ लड़की ने पेड़ की शाखा से तोड़कर बनाए गए डंडे से प्रहार किया था, वहाँ भी काफ़ी दुखन महसूस हो रही थी। शैलजा जौहरी उठकर खड़ी हो गई। उसके बाल बिखर गए थे, सांसें तनिक उखड़ गई थी। आंखों में बड़े ही सर्द भाव लिए वो विक्रम के पास आ गई।
एकदम विक्रम कुछ नहीं समझ पाया। फिर अपनी बेल्ट से रिवॉल्वर खींचा जाता महसूस करके चौंका और शैलजा की कलाई दबोच कर रिवॉल्वर छीन कर उसका हाथ परे झपट, झटक दिया। चुपचाप बैठो, वो बोला। शैलजा ने उसकी बात नहीं सुनी, वो उसी तरह खड़ी रही। विक्रम ने उसे धकेल कर एक कुर्सी पर बिठा दिया। बाकी वो दोनों भी उठकर खड़े हो गए थे। उनकी हालत बहुत अजीब थी। लड़का रो रहा था। लड़की का चेहरा सफ़ेद पड़ा हुआ था। आंखें जलती हुई लग रही थी। विक्रम ने मेज के दूसरे सिरे पर पड़ी कुर्सियों की ओर संकेत किया। तुम दोनों भी चुपचाप बैठ जाओ और अपने हाथों को इस्तेमाल करते करते मैं थक गया हूँ। अब अगर और गड़बड़ की तो मैं रिवॉल्वर इस्तेमाल करूँगा। जाओ, बैठो। युवक के होठों में कंपन था। आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हारी जान ले लूँगा। बको मत। और फिर दोबारा कुर्सियों की ओर इशारा किया। वो दोनों बैठ गए। विक्रम ने भी एक कुर्सी खींच ली। शैलजा और उन दोनों के बीच में थोड़ा पीछे वो इस स्थिति में बैठ गया कि उनमें से कोई भी अचानक उस पर झपट ना सके। हाथापाई के बाद कमरे में इतनी शांति छा गई थी कि बाहर चिड़ियों के चहचहाने की आवाज़ भी साफ सुनाई दे रही थी। फिर लड़की का स्वर उभरा। उसने मेज के सिरे को इतनी ज़ोर से कसकर पकड़ा हुआ था कि गुलाबी रंगत वाले उसके नाखून सफ़ेद पड़ गए थे। गर्दन की नसें तनी नज़र आ रही थी और उसकी आवाज़ धीमी और कुछ ऐसी थी कि मानो छाती पर भारी बोझ रखा होने की वजह से वो ठीक से बोल पाने में असमर्थ थी। उसके बावजूद उसके मुंह से गालियां निकल रही थी। वो इतनी गंदी थी कि पहले कभी किसी आदमी को भी वैसी गंदी गालियां बकते विक्रम ने नहीं सुना था, यहाँ तक कि अपनी पुलिस की नौकरी के दौरान भी नहीं। और वो एक बार शुरू हुई तो बोलती ही चली गई, गालियाँ बकती ही चली गई। शैलजा जौहरी।